ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये 2019 में पूछा गया था एग्जाम में। लेकिन इसको करने से पहले ना हम एक आपका कॉन्सेप्ट डेवलप करना चाहते हैं। इससे पहले एक कॉन्सेप्ट डेवलप कर लें हम अपना, थोड़ा सा एक कुछ एक पॉइंट्स और अंडरस्टैंडिंग बढ़ा ले ताकि क्वेश्चन पढ़े तो लगे कि ये तो हम कर ही लेंगे। ठीक है सर, क्या कॉन्सेप्ट है? सिंपल सी बात देखो, सबसे पहले मैंने क्या कहा था फॉर्मेट के हिसाब से, सबसे पहले होता है सेल्स। लेट्स अज्यूम भी मैं करता जाऊंगा सौ रुपए का सेल है, ठीक है। इसमें से माइनस क्या करते हैं, वेरिएबल कॉस्ट। अब यहां पे वेरिएबल कॉस्ट में मैंने बोला अगर आपको सत्तर परसेंट तो आपको पता चल जाएगा कि वेरिएबल कॉस्ट कितना है, सत्तर है, समझ रहे हो। और अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज ना दे, सीधा अमाउंट दे, तो क्या हम इसका परसेंटेज निकाल सकते हैं वेरिएबल कॉस्ट का? जी हाँ, इसका परसेंटेज निकाला जा सकता है। और वो क्या परसेंटेज होगा सर? सत्तर, फॉर्मूला लिख देता हूं। परसेंटेज क्या होगा आपका, अगर ये सीधा सत्तर दे तो vc अपॉन में सेल्स इनटू में हंड्रेड अगर कर दें तो ये वेरिएबल कॉस्ट का एक परसेंटेज आ जाता है। सर ये क्या आता है, vc का परसेंटेज, वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज, जो बहुत बड़ी बात नहीं है, हम करते हैं। अगले पॉइंट पे जाएंगे तो ये क्या आएगा हमारा, कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन कितने आएगा, थर्टी। अगर मैं कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पूछूं तो कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पता है कैसे आएगा सर? कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज आएगा हमारा contribution divided by sales into hundred, ठीक है। और आगे चल के आप जो मैनेजमेंट अकाउंट वाले बच्चे हैं ना, तो मैनेजमेंट अकाउंट के अंदर भी आप देखेंगे वहां पर तो बहुत डिटेल में गिवन है ये। तो कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स, सर कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स क्या है सर? ये परसेंटेज किसका आ गया सर? कंट्री का परसेंटेज आ गया। अब एक मजे की बात देखो, अगर सेल्स वेरिएबल सत्तर था तो कंट्रीब्यूशन पता है कितने परसेंट आएगा? मैं इसका निकाल के भी बताऊं तो आपको पता चल रहा होगा सर, सीधी सीधी बात है, पता चल रहा होगा आपको कि कितने परसेंट आ रहा है, तीस परसेंट, है ना। अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज बता दें तो आप कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज बता सकते हो, अगर आपको कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज बता दें तो आप वेरिएबल का बता सकते हो। इसका मतलब सर हमेशा हंड्रेड परसेंट is equal to hundred percent किसका होता है हमेशा सर? ये सेल्स का रहता है हमेशा। Is equal to VC का परसेंटेज और प्लस किसका? कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज। यही होगा। आपके सामने मैंने सिचुएशन भी बनाया हुआ है, आप देखिए हाँ या ना, पहले समझिए आप इस बात को, क्या यही बन रहा है? ये सिचुएशन मैंने इसलिए सिंपल सा लिया है कि भैया सेल्स जो होता है वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज और कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज को जोड़ दिया जाए। आप देखिए सत्तर में क्या जोड़ दीजिए, आप तीस जोड़ दीजिए तो आप कहाँ पे पहुँच जाएँगे? सेल पे पहुँच जाएँगे। यही बात है यहाँ पे, यहाँ तक समझ में आ रहा है? अब मान लो मैं आपसे थोड़ा सा और एडवांस क्वेश्चन पूछ लूँ कि मैं बोलूं आपको कि हमारा ना ये सत्तर रुपए है, सपोज करो मैं आपको बोलता हूँ कि मेरा कंट्रीब्यूशन ना सत्तर रुपए है, ठीक है, और vc का परसेंटेज ना, vc का परसेंटेज है वो भी सत्तर परसेंट है, तो आप मुझे बताइए कि मेरा सेल्स कितना होगा? क्वेश्चन मार्क है। आपको क्या दे रखा है? कंट्रीब्यूशन कितना दे रखा है? सत्तर, और vc का परसेंटेज कितना है? सत्तर। आप तभी किसी चीज को हंड्रेड परसेंट पे ले जा सकते हैं जब आपको जो अमाउंट गिवन हो और उसका परसेंटेज गिवन हो। यानी सर यहाँ पे तो वेरी सिंपल, अगर आपने बोला vc का परसेंटेज सत्तर है तो इसका मतलब सर कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज तो हम बता सकते हैं कितने परसेंट होगा कंट्रीब्यूशन का, दैट is thirty percent. और आपको मैंने यहाँ पे क्या दिया है अमाउंट के टर्म्स में? कंट्रीब्यूशन। आपको कंट्रीब्यूशन अमाउंट के टर्म्स में पता है, कंट्रीब्यूशन परसेंटेज के टर्म्स में पता है, तो आप हंड्रेड परसेंट वैल्यू फाइंड कर सकते हो। कैसे करोगे सर? तो सेल्स इज इक्वल टू क्या होगा, ये फॉर्मूला लगा लो, ये आपको पता है परसेंटेज दे रखा है, इधर उधर करोगे आ जाएगा आपका, क्योंकि आप क्या लिखोगे, कंट्रीब्यूशन की जगह पे कंट्रीब्यूशन, सेल्स की जगह पे क्वेश्चन मार्क और ये परसेंटेज की जगह पे परसेंटेज। बाकी मैं डायरेक्टली बता देता हूं कैसे आएगा। सेल्स इज इक्वल टू सेवेंटी और डिवाइडेड बाय कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज थर्टी और इनटू में क्या कर देंगे हम हंड्रेड। दैट इज आपका कितने आगे बताओ, बताओ कितना है, दो सौ तैंतीस, जो भी आ गया ये देख लीजिए। क्या आपको कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज मिल जाए और कंट्रीब्यूशन का अमाउंट मिल जाए तो डायरेक्टली सेल्स निकाल सकते हो? जवाब यस सर, डायरेक्टली हम सेल्स भी निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है? दो सौ तैंतीस बच्चों का जवाब भी आ गया, दो सौ तैंतीस, दो सौ तैंतीस, दो सौ तैंतीस। लेकिन क्या आप वेरिएबल कॉस्ट अमाउंट के टर्म्स में निकाल सकते हो? क्या आप वेरिएबल कॉस्ट अमाउंट के टर्म्स में निकाल सकते हो? यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते? सर निकाला जा सकता है, सेल्स का ही तो था सर ये सत्तर परसेंट। किसका सत्तर परसेंट होगा? सेल्स का। नाउ आपने सेल्स तो फाइंड कर लिया है, समझ रहे हो बात? किसका परसेंटेज, ये क्या है हमारा बताओ, ये क्या है हमारा? सेल्स है। और ये जो मैंने vc का परसेंटेज बोला ये क्या था हमारा? सेल्स का ही तो परसेंटेज होता है अल्टीमेटली। तो अगर मैं इसका सत्तर परसेंट निकाल लूं तो कितना आता है बताओ जरा एक बार। हाँ, एक सौ तिरसठ पॉइंट वगैरह छोड़ देना, उसके ऊपर ज्यादा ध्यान मत देना, तो vc भी निकाल लिया। समझ रहे हो बात? यानी किसी का परसेंटेज दे दे और उसका अमाउंट पता चल जाए तो हम सेल्स को निकाल सकते हैं, है ना? अगर चलो एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, आप मुझे बताना, फिर मैं इसे रब कर दूंगा यहां से। आ, मैंने कहा कि मेरा ना कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज है, ध्यान देना, कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज है चालीस परसेंट और वेरिएबल कॉस्ट है, धीरे धीरे करते हैं, आगे चलते हैं, और कंट्रीब्यूशन है चार सौ। तो मेरा क्वेश्चन मार्क है, आप मुझे बताइए सेल्स और दूसरा मुझे बताइए वेरिएबल कॉस्ट। चलिए बताइए फटाफट क्या आएगा। दो क्वेश्चन मैंने पूछा आपसे, बहुत सिंपल सिंपल से क्वेश्चन। 163 हरिओम का आंसर आ गया हजार रुपए, अक्षय साठ, नीशू हजार, आरजू हजार, सेल्स हजार, सेल्स हजार और vc चार सौ। सभी बच्चे हजार, vc चार सौ, सभी बच्चों ने जवाब दिया। तो सभी बच्चों ने मुझे सही जवाब दिया। सर आपने पता है सेल्स कैसे निकाला? क्योंकि आपको दोनों की परसेंटेज पता था और यहां पे फॉर्मूले में ही अप्लाई कर दिया या जैसे भी। तो मैं क्या करूंगा सर, चार सौ डिवाइडेड बाय फोर्टी इंटू में हंड्रेड, तो आपने हजार निकाल लिया। अगर आपको ये पता चल गया तो वेरिएबल कॉस्ट में निकाल लोगे आप, है ना? लेकिन सर वेरिएबल कॉस्ट तो तभी निकालेंगे जब वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज पता चले। तो लेकिन सर हमें कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पता है तो वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज तो क्या होगा, हंड्रेड माइनस कॉन्ट्री का परसेंटेज। यही तो मैंने बताया। अगर आप इस फॉर्मूले को ध्यान से देखें, ये दोनों प्लस है तो इधर उधर करके निकाल नहीं सकते क्या? तो ये कितना आ जाएगा हमारा सर, ये आ जाएगा कॉन्ट्री का परसेंटेज फोर्टी था तो ये आ गया सिक्सटी। आपने इसका झट से, अब वेरिएबल कॉस्ट छह सौ आएगा, कुछ बच्चे चार सौ बता रहे थे तो वेरिएबल कॉस्ट छह सौ आएगा आपका, चार सौ नहीं आएगा छह सौ आएगा। साठ नहीं है भाई, साठ नहीं है, छह सौ है। परसेंटेज के टर्म्स में साठ है।
अगर वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज आपसे पूछूँ कितना वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज होगा, 60। यानी सिंपल सी बात, अगर मेरे को कंट्रीब्यूशन बता दे 100 में से माइनस करके वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज निकाल लेंगे, अगर वेरिएबल कॉस्ट बता दे तो 100 में से माइनस करके कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज निकाल लेंगे। 600 600, यहाँ तक हर बच्चों को क्लियर है एकदम से पॉइंट, यहाँ तक क्लियर है? तो चलिए आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद की कहानी आपको सिंपल सी पता है बात है कि क्या होता है हमारा फिक्स कॉस्ट होता है। अगर फिक्स कॉस्ट 10 रुपए है तो इसका मतलब ये कितना आ जाएगा हमारा, 20 रुपए आ जाएगा, और आगे फिर इंटरेस्ट वगैरह सो ऑन चलता रहता है, ठीक है। अगर हम सेल्स के लेवल को बढ़ा दें या घटा दें, सेल्स के लेवल को बढ़ा दें या घटा दें तो हमारे फिक्स कॉस्ट पे कोई भी फर्क, लेकिन वेरिएबल कॉस्ट उसी प्रोपोर्शनेट परसेंटेज में चेंज हो जाता है जिस प्रोपोर्शनेट परसेंटेज में हमारा बढ़ रहा है या फिर घट रहा है, ठीक है। चलिए अब एक सवाल देख लेते हैं हम, क्या कहता है सवाल में। मैं एक फॉर्मेट बना लूं छोटा सा, फिर मैं सवाल को भी पढ़ दूंगा आपके लिए। चलिए सर, मैंने अपने लिए बनाए दो कॉलम, क्यों बनाया बाद में बताएंगे। सबसे पहले हम प्रेजेंट लिख देते हैं, या फिर अभी कुछ भी नहीं लिख रहे, बिल्कुल ब्लैंक छोड़ रहे हैं इसको, ठीक है। पहले क्वेश्चन हम पढ़ लेते हैं। कहता है a firm sales rupees one lakh, एक लाख है दस लाख है, दस लाख, दस लाख का सेल्स है, वेरिएबल कॉस्ट सात लाख का है। यानी सवाल में आपको सेल्स दे रहा है सर, और सेल्स जो है वो है दस लाख का, और वेरिएबल कॉस्ट कितने का है हमारा, सात लाख का। तो ये दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा सा डार्क है। एंड फिक्स कॉस्ट जो दे रखा है दो लाख का दे रखा है आपको। डेप्ट, डेट क्या होता है सर? डेट कर्जा, लाइबिलिटी, लोन, डिबेंचर को डेट भी बोलते हैं हम शॉर्ट फॉर्म में। कहता है डेट दे रखा है आपको कितने का, पांच लाख रुपए का, और उसके ऊपर परसेंटेज दे रहा है आपको दस percent. What the operating and financing and combined leverage, बोलता है भैया बता दो आप ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग और combined leverage बताओ इस सवाल में। एग्जाम में पूछा गया है, कौन सा ईयर में जिसके पास बुक होगा देख सकते हैं, शायद 2019 वगैरह में आया हुआ है। आगे क्या कहता है sir, if the firm want to double earning, अब ये वाले ध्यान रखिएगा, पहले हमने यहां तक कर लेते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर हम अगले वाले पार्ट पे आएंगे। पहले आधा पार्ट कर लेते हैं फिर हम आगे पढ़ेंगे। जो जो जानकारी दे रखा है उसको हम लिख लेते हैं सर। सबसे पहले क्या दे रखा है, यहाँ पर्टिकुलर लिखना है आपने।
और सबसे पहले क्या दे रखा है हमें? सेल्स। और सेल्स कितने का है? पांच छह जीरो, माइनस में वेरिएबल कॉस्ट सात लाख, इसमें से माइनस करेंगे that is come contribution, contribution तीन लाख, इसमें से क्या माइनस करेंगे सर? फिक्स कॉस्ट। सवाल में फिक्स कॉस्ट दो लाख गिवन है, तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा that is हमारा ईबीआईटी। अब ईबीआईटी आएगा कितना सर? दो लाख माइनस करोगे तो कितने आ जाएंगे? एक लाख। इसमें से माइनस करोगे क्या सर? इंटरेस्ट। एग्जामिनर ने यहाँ पे चालाकी दिखाई, आपको बताया भाई साहब हमारा कर्जा पांच लाख का है और इस पांच लाख के ऊपर हम ब्याज जो देंगे वो कितने परसेंट देंगे? दस परसेंट। तो इसका मतलब सर ये पचास हजार रुपए का आपका इंटरेस्ट आएगा जो आपने फाइंड किया है। अब जो आएगा निकल के वो आ जाएगा ईबीटी, that is आपका कितने आ गए? पचास हजार। यहां तक अगर हर बच्चों को क्लियर है, और इसके बाद तीनों टाइप के leverage पूछे हुए हैं तो लो जी तीनों टाइप का leverage निकाल देते हैं, D O L, D F L और D C L. Sir D O L, D F L, D C L, इनका फॉर्मूला क्या होता है आपको इधर पहले लिखा था, आपको याद भी होगा, तो यहाँ पे मैं सिंपली लिख देता हूं। सर क्या होगा? कंट्रीब्यूशन अपॉन में ईबीआईटी, इसका क्या होगा? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी, और इसका आपको पता है दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। मैं लिख नहीं रहा फॉर्मूला, अभी अभी तो लिखा ही था, बार बार लिख के क्या करेंगे। पहले वाले का देखा जाए तो क्या है? तीन, और दूसरे वाले का देखा जाए तो दो, और कंबाइन का देखा जाए तो मल्टीप्लाई करके छह। हमने यहां तक के पार्ट को बड़े अच्छे से कंप्लीट कर लिया, किसी को कोई डाउट है तो बताइए। तीन दो छह बच्चों ने निकाल भी लिया। चलिए अब आगे की कहानी पढ़ते हैं। सवाल क्या कहता है? कहता है if firm, firm का मतलब business company, if firm want to double earning before interest and tax, यानी ईबीआईटी को फर्म चाहती है डबल कर दें। डबल का मतलब जितना अभी है उसका दो गुना कर दें। How much raise in sales, sales में कितना बदलाव होगा, need to be percentage basis. आप बताइए कितने परसेंट सेल्स में बढ़ोतरी करनी पड़ेगी। इसके दो मेथड, एक शॉर्टकट है एक लॉन्ग है। पहले हम लॉन्ग मेथड से पहले समझेंगे, फिर शॉर्टकट मेथड से जब परसेंटेज चेंज वाले दो साल का डेटा होगा तो मैं वहां बताऊंगा। अभी पहले हम नॉर्मल समझते हैं। तो सवाल क्या कहना चाहता है कि इसका ईबीआईटी डबल हो जाए। ईबीआईटी डबल का मतलब क्या होता है सर? ईबीआईटी डबल का मतलब है सर, बड़ी सीधी सी बात है, मैं इसी के साथ में लाइन खींच देता हूं। ये बोलना चाहता है कि ये दो लाख हो जाए तो बताओ क्या होगा।
यही बोलना चाहता है, समझ रहे हो? दो लाख रुपए है ना? अगर दो लाख रुपए हो जाए तो क्या होगा? तो भाई पचास हजार तो फिक्स है, ये तो पचास हजार ही रहने वाला है। जितना पूछा है हम उससे कहीं ज्यादा आंसर दे सकते हैं, इसको मैं इस फॉर्मेट में ही बता रहा हूं। तो सर ये कितना आ जाएगा हमारा? ठीक है, ये मैंने एक्स्ट्रा निकाला है, हम इससे ऊपर की साइड जाने वाले हैं। अब बताओ फिक्स कॉस्ट जो है इस लेवल पे भी कितना रहेगा? हमें नहीं पता कि सेल्स कितना बढ़ने वाला है, नया सेल्स कितने वाले वाला है, हमें नहीं पता। मैं लिख देता हूं यहाँ पे न्यू, न्यू पूछा है हमें, क्वेश्चन मार्क अभी नहीं पता, लेकिन धीरे धीरे पता जरूर कर लेंगे। अब ध्यान रखिए कि आपने अगर एक लाख दो लाख को ऐड करें तभी तीन लाख आया होगा, तो सेम यहाँ दो और दो लाख ऐड करेंगे तो हमें ये पता चल गया ये कितना हो जाएगा। आप सभी अगर इससे एग्री करते हैं तो आगे हम बढ़े। चार लाख कैसे आए समझ में आया? अब आपको अच्छे से पता है कि सर आपका vc का परसेंटेज जो है वो आपको देख के ही पता चल रहा है, इसलिए मैं लिख रहा हूं डायरेक्टली। अगर कुछ और अटपटा अमाउंट होता तो निकाल के दिखाता। सत्तर परसेंट है, देख के ही पता चल रहा है हमें कितने परसेंट है। बताइए, पता लग रहा है कितने परसेंट है? सत्तर परसेंट। अगर आपको देख के ही पता चल रहा है साहब के सत्तर परसेंट है, तो आपको देख के ही पता चल रहा होगा ये कितने परसेंट होगा। अभी यही सीख रहे थे ना। तो अगर आपको ये थर्टी परसेंट पता है और अमाउंट भी पता है तो क्या सेल्स निकाल पाओगे? अभी बताया था मैंने। तो सेल्स निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। अमाउंट पता है, that is amount क्या है हमारा चार लाख डिवाइडेड बाय आपका कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज। तो फॉर्मूला ना आप हंड्रेड ना करें, सिर्फ जीरो पॉइंट थ्री करेंगे तब भी आ जाएगा, क्योंकि मैंने पॉइंट थ्री कर दिया। या फिर आप ऐसे भी कर लीजिए जो आपकी इच्छा है, चार लाख डिवाइडेड बाय, अरे डिवाइडेड बाय थर्टी इंटू में हंड्रेड, कोई बात नहीं है। बताइए क्या आया? ये आ गया thirteen lakh thirty three thousand तीन सौ तैंतीस रुपए। तीन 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 दो चार एक तीन कम है, दो चार पांच, हाँ तो तीन बार तीन बार छह नहीं, छह बार तीन, क्यों? तेरह लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस। अच्छा एक ज्यादा हो गया, मुझे क्यों लग रहा है कम है? अच्छा ठीक है, दो चार छह, छह मैंने सात, छह बार तीन आएगा ना, ठीक है। तो सर आपको ना एक बात पता चल गई, कम ये पता चल गया, एक दो तीन चार पांच छह। क्या आप वेरिएबल कॉस्ट निकाल सकते हो? कौन बच्चा वेरिएबल कॉस्ट निकाल पाएगा बताओ जल्दी, कैसे निकलेगा वेरिएबल कॉस्ट? पूछा नहीं है सवाल में, सवाल में बोला है सेल्स बता दो कितना होगा, वो तो हमने बता दिया। बस आपके लिए मैं जानना चाहता हूं कि क्या होगा, बताइए वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा।
नौ लाख तैतीस हजार तैतीस हजार तीन सौ तैतीस। ये सिर्फ अब आप देखो, अगर आपको इसके कोई भी कंपोनेंट्स को डबल ट्रिपल कुछ भी बोले तो आप पूरी स्टेटमेंट निकाल सकते हो। मैं बस आपको ये बताना चाहता हूं, कहीं से भी कोई भी पिक करके निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको बेसिक कंसेप्ट पता होना चाहिए क्या कि कंट्रीब्यूशन परसेंटेज, वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज तभी निकाल पाओगे, ठीक है। नाउ आप ये भी निकाल पाओगे इजीली डीएफएल। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि ईबीआईटी डबल हो तो बताओ हमारा डीएफएल, डीसीएल और डीओएल कितना होगा, पूछ सकता था, तो भी आपको ये पूरी स्टेटमेंट तो बनानी पड़ती, तो इसी तरीके से बनाते हैं। अब डीएफएल निकाल देते हैं, कितना है हमारा, कितना है डीओएल, चार दो आ गया, और ये कितना आ जाएगा, ये बढ़ जाएगा ना, दो और डेढ़ साढ़े तीन, घटेगा, बढ़ा रहे हो आप तो वन पॉइंट थ्री थ्री, और ये कितना आ जाएगा two point six six, six six ही होगा ना, ठीक है। सवाल जो पूछा है अभी हमने आंसर नहीं दिया एग्जाम में, कहता है how much raise in sales, sir answer sales will be increase rupees, कितना रेज होगा सेल्स में, तो दस था तेरह हो गया, तो सेल्स विल बी इंक्रीज ये रहा तीन लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए, ठीक है। इंक्रीज के साथ बाय भी लगा दो तो बेटर है, है ना। सेकंड कहता है नीड ऑन परसेंटेज बेसिस, भाई साहब परसेंटेज बेसिस के हिसाब से बताइए। तो आपको बताया था जब दो बार का डेटा गिवन हो तो परसेंटेज कैसे निकालते हैं, याद है? उसका गैप निकाल लेते हैं और पिछले वाला जहां से हमने डिफरेंस निकाला वो लेते हैं। तो परसेंटेज सेल्स कैसे निकलेगा, is equal to change in sales, change को ना मैं डेल्टा बना देता हूं, ये डेल्टा ही होता है ना, डेल्टा का मतलब क्या होता है सर, ठीक है, परसेंटेज के लिए डेल्टा इन सेल्स, अरे delta in sales divided by, divided by कौन सा ईयर, बेस ईयर कह लो आप। तो यहां पे देखा जाए तो हमारा चेंज कितना है, चार पांच, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, डिवाइडेड बाय इनटू में हंड्रेड, तो ये परसेंटेज चेंज होगा। समझ में आ रही बात? इसको एक शॉर्टकट तरीके से भी कर सकते हैं हम, लेकिन मैं शॉर्टकट तरीका सिर्फ करके दिखाऊंगा, उसको अभी समझा नहीं पाऊंगा क्योंकि उससे एक और कॉन्सेप्ट जुड़ा हुआ है, जब तक वो कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा तो नहीं आएगा। शॉर्टकट तरीके में आपका सेल्स कितने परसेंट बढ़ रहा है? सौ परसेंट बढ़ रहा है, तो आपका percentage change in sales is equal to percentage change in EBIT divided by DOL. Percentage change in EBIT कितना था? सौ परसेंट डिवाइडेड बाय डीओएल कितना था परसेंट वाले का देखो तीन, that is thirty three point three three percent. दो लाइन में आंसर खत्म। लेकिन ये बना कैसे, बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, थोड़े एक दिन का समय लो, क्वेश्चन को संभाल के रखो, अगली क्लास में कॉन्सेप्ट पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा जब दो साल का डेटा आएगा तुम्हारा। समझ में आई बात आपको कि परसेंटेज चेंज इन सेल्स? मैं एक बार दोबारा बता देता हूं कैसे आया हमारा, एक बार फिर से देखिए। हमारे पास क्वेश्चन ने क्या कहा कि ईबीआईटी को डबल करिए, हमने ईबीआईटी को डबल करा, ईबीआईटी डबल के बाद बोलता है एफसी जो यहाँ था वही एफसी लिया, तो इन दोनों को ऐड करके हम यहाँ पहुंच गए चार लाख, और हमने पहले से कैलकुलेट कर लिया भैया ये सत्तर परसेंट है तो ये तीस परसेंट होगा, हमने पहले कॉन्सेप्ट देखा तो इसका मतलब सर ये तीस परसेंट और ये तीस परसेंट, तो तीस परसेंट के इक्वल रख के हमने पूरी सेल्स निकाल ली, जो कि ये सेल्स हो गया हमारा यहाँ का, और इसी का कितने परसेंट निकाल लिया सत्तर परसेंट, तो यहाँ पे आ गया ये सीधा का सीधा। अब इससे एक स्टेटमेंट बना लिया, हालांकि सवाल में ना तो ये बोला गया, ना तो ये बोला गया, ना तो ये बोला गया, हमने अपनी इच्छा से निकाला है कि अगर सवाल में आ जाए तो कैसे करेंगे, हमने पूरा स्टेटमेंट बना लिया। अब परसेंटेज चेंज निकालने का मतलब भैया इन दोनों का डिफरेंस ले लो, इन दोनों का डिफरेंस क्या आ गया तीन लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए डिवाइडेड बाय बेस ईयर दस लाख इंटू में हंड्रेड, हमारा एक परसेंटेज सेल्स का टर्म्स निकल गया। बिल्कुल एग्जाम में बस इसने बोला था परसेंटेज चेंज बताइए, अगर बोलता है ना ऑल्सो वेरीफाई द आंसर, तो आपको ये भी करना पड़ता और ऐसे भी करना पड़ता। मैं आगे बात करूंगा, मैंने तो अभी लिख दिया बस परसेंटेज चेंज वाला, ताकि आपको थोड़ा बहुत लगे कि हाँ ठीक है सर ऐसे भी हो सकता है, जिस बच्चों को लेंदी लग रहा हो। अभी सभी के शॉर्टकट हम आगे धीरे धीरे देखते जाएंगे जैसे पढ़ेंगे। यहां तक हर बच्चों को क्लियर है?
सर vc से सेल्स नहीं निकाल सकते परसेंटेज में, बिल्कुल vc से भी सेल्स निकाला जा सकता है। आपको पता था एक बात, एक और मैं बात बताऊँ, जैसे हमें ये पता था, ठीक है ना, हम सीधा सत्तर परसेंट भी निकाल सकते थे सीधा वेरिएबल, और vc से भी सेल्स निकाल सकते थे। अगर मैं बोलूं कि भैया बिना सेल्स के आप vc निकालिए, तो आप फॉर्मूला में पता है क्या लगाएँगे, चार लाख था और डिवाइडेड बाय कितने परसेंट के तीस, और आपको पता है vc का परसेंटेज सत्तर है तो इंटू में सत्तर करिए, सीधा आपका निकल के आएगा डायरेक्टली ये। यानी मैं सर बताना चाहूँ तो जितने अमाउंट है उसका परसेंटेज नीचे रखिए, इसके बाद जो आपका मन कर सकता है परसेंटेज ऊपर मल्टीप्लाई करते जाइए। अगर आपको सत्तर परसेंट निकालना है सत्तर निकालिए, चालीस निकालना है चालीस निकालिए, बीस निकालना है बीस निकालिए, हंड्रेड निकालना है हंड्रेड। सेल्स को हमेशा हंड्रेड परसेंट मानते हैं, इसलिए मैं स्टार्टिंग में क्या लिख देता हूँ, इंटू में हंड्रेड। और अगर आप vc निकालना चाहते हैं तो vc का परसेंटेज आपको ऑलरेडी पता था सत्तर, आप सत्तर लिख के भी निकाल सकते थे, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब इसके ना जितने बच्चे हैं ना वो अपने अपने खुद ही एक फॉर्मूला और एक खुद ही शॉर्टकट डेवलप करते हैं, तो हर बच्चे का ठीक माना जाता है। मैं हर तरीके से बता दूँगा, जो भी बेस्ट रहेगा वो अपना ऑप्ट करके आप करते जाओगे। सर थर्टी कैसे आया, थर्टी पूछ रहे हैं कैसे आया। अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट पता है कि सत्तर परसेंट है, क्योंकि ये सात लाख है, ये सत्तर परसेंट है, तो वेरिएबल कॉस्ट सत्तर पता है, तो कॉन्ट्री आपको पता ही चल गया थर्टी आएगा। देखो यहाँ पे बताया तो formula hundred is equal to VC percentage plus में कॉन्ट्री परसेंटेज। फॉर्मेट का कुछ भी हेडिंग नहीं होगा, बस यहाँ पे कैलकुलेशन इनकम स्टेटमेंट कह सकते हो, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम स्टेटमेंट, या सिर्फ इनकम स्टेटमेंट कह सकते हो इनका। और ऐसा कुछ नहीं लिखते, या फिर ऊपर लिख सकते हो calculation of operating leverage, financing leverage, combined leverage. Clear है यहाँ तक?